बांग्लादेश में आरक्षण विरोधी प्रदर्शनों के मुख्य आंदोलनकारी छात्र नेता नाहिद इस्लाम को शुक्रवार को देश के नवगठित अंतरिम सरकार में सूचना प्रौद्योगिकी और डाक मंत्रालय का प्रभार सौंपा गया है। गत 5 अगस्त को तत्कालीन प्रधानमंत्री शेख हसीना के इस्तीफा देने और देश छोड़कर भारत आने के बाद बांग्लादेश में गुरुवार रात अंतरिम सरकार ने शपथ ली थी। सरकार ने शुक्रवार को घोषणा की कि भेदभाव विरोधी छात्र आंदोलन के एक अन्य प्रमुख नेता आसिफ महमूद को युवा एवं खेल मंत्रालय का सीधे भार सौंपा गया। यूनुस ने रक्षा, शिक्षा, रेलवे, कृषि, वाणिज्य आदि सहित कई प्रमुख मंत्रालय अपने पास रखे हैं। बांग्लादेश में आरक्षण विरोधी प्रदर्शनों का नेतृत्व करने वाले छात्र नेता नाहिद अब देश में अंतरिम सरकार के गठन में भी एक प्रमुख व्यक्ति के रूप में उभरे हैं। उन्होंने शेख हसीना के ढाका से जाने के बाद न केवल बांग्लादेश के राष्ट्रपति मोहम्मद शहाबुद्दीन और सेना प्रमुख जनरल वकारुज्जमान के साथ कई दौर की चर्चा की, बल्कि यूनुस को अंतरिम सरकार में शामिल होने के लिए राजी करने में भी प्रमुख भूमिका निभाई है। उन्होंने आश्वासन दिया था कि अंतरिम राष्ट्रीय सरकार में छात्र समुदाय और नागरिक समाज के सदस्यों का उचित प्रतिनिधित्व होगा। गुरुवार दोपहर जब यूनुस ढाका पहुंचे तो हवाई अड्डे पर सेना प्रमुख जमान और नाहिद इस्लाम सहित कई छात्र नेताओं ने उनका स्वागत किया। अंतरिम सरकार में सत्रह सदस्य हैं, जो मानवाधिकार कार्यकर्ताओं से लेकर पूर्व केंद्रीय बैंक गवर्नर और पूर्व चुनाव आयुक्त तक विभिन्न पृष्ठभूमियों से आते हैं। वहीं दूसरी तरफ यूक्रेनी सेना ने गुरुवार रात रूसी हमले में शामिल सभी 27 लड़ाकू ड्रोनों को मार गिराने का दावा किया है। समाचार एजेंसी सिन्हुआ की एक रिपोर्ट के अनुसार यूक्रेनी वायुसेना ने कहा है कि उत्तरी, मध्य, दक्षिणी और पूर्वी यूक्रेन के सात क्षेत्रों में रात भर शाहेद 136 और शाहेद 131 ड्रोनों को मार गिराया गया है। वायु रक्षा प्रणाली कीव क्षेत्र में काम कर रही थी, लेकिन क्षेत्र में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। साथ ही इससे किसी तरह की क्षति नहीं हुई है। क्षेत्रीय गवर्नर सर्जी सिलाक ने कहा है कि मध्य निप्रा पेट्रास क्षेत्र में दो ड्रोन नष्ट कर दिए गए। इससे पहले रूसी रक्षा मंत्रालय की ओर से बयान आया था कि यूक्रेन ने रूस के कुर्स्क क्षेत्र में आगे बढ़ने का प्रयास किया है, जिसे रूसी सेना ने नाकाम कर दिया और उसे आगे बढ़ने से रोक दिया। मंत्रालय ने कहा था, रूसी सेना ने यूक्रेनी सेना के हमले को रोकने के लिए अपनी सीमा रक्षा इकाइयों को तैनात किया है और हवाई हमले, मिसाइल हमले तथा तोपखाने की मदद से यूक्रेनी सेना को आगे बढ़ने से रोक दिया। सिन्हुआ की रिपोर्ट में कहा गया है कि कुर्स्क में ज़्यादा अंदर तक घुसने की अलग अलग इकाइयों की कोशिशों को विफल कर दिया गया और सूमी क्षेत्र में यूक्रेनी रिजर्व बलों के खिलाफ हवाई हमले किए गए। रूसी रक्षा मंत्रालय के अनुसार रूसी सेना और सुरक्षा बल यूक्रेनी सेना के उन समूहों को खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं जो कुर्स्क क्षेत्र के सज्जा और कोर्नोवा जिलों में मौजूद हैं। रूसी रक्षा मंत्रालय के अनुसार मंगलवार को यूक्रेन की 22वीं मैकेनाइज्ड ब्रिगेड के 300 से अधिक समूहों ने 11 टैंकों और 20 से अधिक बख्तरबंद लड़ाकू वाहनों के साथ निकोला एवा दारिनो और ओलेसना की बस्तियों के पास रूसी सीमा सुरक्षा चौकियों पर हमला किया था। वहीं इटली में इन दिनों भीषण गर्मी पड़ रही है। गर्मी से लोगों का बुरा हाल है। इटली के क्षेत्रीय और नगर पालिका सरकारें इटली की क्षेत्रीय और नगर पालिका सरकारें देश में अत्यधिक गर्म और शुष्क ग्रीष्मकाल के कारण आपातकाल की स्थिति घोषित कर रही हैं।
समाचार एजेंसी सिन्हुआ की रिपोर्ट के अनुसार सार्डिनिया की ससारी में गुरुवार को भीषण सूखा और रिकॉर्ड तोड़ गर्मी के कारण आपातकाल की स्थिति घोषित की गई। वहीं दूसरी तरफ मिस्र, कतर और अमेरिका के नेताओं ने इजराइल और हमास से युद्ध विराम समझौते को अंतरिम रूप देने की अपील की। उन लोगों ने कहा है कि बिना समय गंवाए दोनों देश 15 अगस्त को वार्ता करें। समाचार एजेंसी सिन्हुआ ने गुरुवार को मिस्र के राष्ट्रपति कार्यालय की ओर से जारी संयुक्त बयान के हवाले से बताया, तीनों देश ने इजराइल और हमास को शेष सभी मतभेदों को दूर करने के लिए 15 अगस्त को दोहा या काहिरा में तत्काल चर्चा फिर से शुरू करने के लिए आमंत्रित किया, ताकि बिना किसी देरी के समझौते को जल्द से जल्द पूरा किया जा सके। बयान के अनुसार युद्ध विराम के लिए समझौता लगभग तैयार हो गया है, बस इसके अमल में लाने के तरीकों पर बात करनी बाकी है। वहीं बांग्लादेश में सरकार विरोधी प्रदर्शनों के दौरान वीरान हो गए पुलिस थानों में सेना की सहायता से धीरे धीरे सामान्य गतिविधियां फिर से शुरू हो रही हैं। छात्रों के नेतृत्व में हुए विरोध प्रदर्शनों के कारण शेख हसीना को प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ा और देश छोड़कर बाहर जाना पड़ा। इसके बाद सभी पुलिस थानों की गतिविधियां ठप हो गई थी। कई पुलिस थानों पर हमला किया गया था, लूटपाट की गई थी और आग लगा दी गई थी, जिसके कारण कई अधिकारी अपने थानों को खाली करके छिप गए थे क्योंकि उन्हें और हमले होने का खतरा था। बता दें, छात्र आंदोलन के दौरान हुई हिंसा में पुलिसकर्मियों सहित 400 से अधिक लोग मारे गए थे। ढाका ट्रिब्यून समाचार पत्र ने सैन्य और पुलिस अधिकारियों के हवाले से बताया कि लगभग चार दिनों के बाद सेना की सहायता से लगभग उनतीस पुलिस थानों में गतिविधियां फिर से शुरू की गई। गुरुवार को नोबेल पुरस्कार विजेता मोहम्मद यूनुस ने बांग्लादेश के अंतरिम सरकार के प्रमुख के रूप में शपथ ली। उन्होंने देश में कानून और व्यवस्था को बहाल करने की प्रतिबद्धता जताई है। 25 ईस्ट बंगाल रेजिमेंट के कंपनी कमांडर सखावत खंडाकर ने कहा, ये देखते हुए कि अपराधी किस तरह से लोगों की हत्या कर रहे थे, जिसमें पुलिस भी शामिल थी, हमने फैसला किया कि पुलिसकर्मियों को बचाना बहुत ज़रूरी है। वे लोगों की सेवा करते हैं, हमें उन्हें सुधार का एक मौका देने की ज़रूरत थी। खंडाकर ने कहा, तेजगांव पुलिस थाने में कई हथियार हैं, यदि ये अपराधियों के हाथ लग गए तो देश गंभीर खतरे में पड़ जाएगा, इसलिए हमने थाने की सुरक्षा को मजबूत करने के लिए कदम उठाए हैं।